कहानी चवालीस, लांछन आरंभ। मुंशी श्याम किशोर के द्वार पर मुन्नू मेहतर ने झाड़ू लगाई, गुसलखाना धो धाकर साफ़ किया और तब द्वार पर आकर गृहिणी से बोला, माँ जी, देख लीजिए, सब साफ़ कर दिया, आज कुछ खाने को मिल जाए सरकार। देवी रानी ने द्वार पर आकर कहा, अभी तो तुम्हें महीना पाए दस दिन भी नहीं हुए, फिर इतनी जल्दी मांगने लगे? मुन्नू, क्या करूँ माँ जी, खर्च नहीं चलता। अकेला आदमी घर देखूँ कि काम करूँ। देवी तो ब्याह क्यों नहीं कर लेते? मुन्नू, रुपए मांगते हैं सरकार, यहाँ खाने से नहीं बचता, थैली कहाँ से लाऊं? देवी, अभी तो तुम जवान हो, कब तक अकेले बैठे रहोगे? मुन्नू, हुजूर की इतनी निगाह है तो कहीं ना कहीं ठीक हो ही जाएगी। सरकार कुछ मदद करेंगी ना? देवी हाँ हाँ तुम ठीक ठाक करो, मुझसे जो कुछ हो सकेगा मैं भी दे दूँगी। मुन्नू, सरकार का मिजाज बड़ा अच्छा है, हुजूर इतना ख्याल करती हैं, दूसरों घरों में तो मालकिन बात भी नहीं पूछती। सरकार को अल्लाह ने जैसी शक्ल सूरत दी है, वैसा ही दिल भी दिया है। अल्लाह जानता है हुजूर। हुजूर को देख देख कर भूख प्यास जाती रहती है। बड़े बड़े घर की औरतें देखी हैं, मुदा आपके तलवों की बराबरी भी नहीं कर सकती। देवी, चल झूठे, मैं ऐसी कौन खूबसूरत हूँ? मुन्नू, अब सरकार से क्या कहूँ, बड़ी बड़ी खतरानियों को देखता हूँ, मगर गोरेपन के सिवा और कोई बात नहीं। उनमें ये नमक कहाँ सरकार? देवी, एक रुपए में तुम्हारा काम चल जाएगा। मुन्नू, भला सरकार दो रुपए तो दे दे। देवी अच्छा ये लो और जाओ। मुन्नू, जाता हूँ सरकार, आप नाराज़ न हो तो एक बात पूछूँ। देवी, क्या पूछते हो? पूछो, मगर जल्दी, मुझे चूल्हा जलाना है। मुन्नू तो सरकार जाएँ, फिर कभी कहूँगा। देवी, नहीं नहीं, कहो क्या बात है, अभी कुछ ऐसी जल्दी नहीं है। मुन्नू, दाल मंडी में सरकार के कोई रहते हैं क्या? देवी, नहीं, यहाँ तो कोई नातेदार नहीं है। मुन्नू, तो कोई दोस्त होंगे, सरकार को अक्सर एक कोठे पर से उतरते देखता हूँ।
देवी, दाल मंडी तो रंडियों का मोहल्ला है। मुन्नू हाँ सरकार, रंडियाँ बहुत है यहाँ, लेकिन सरकार तो सीधे साधे आदमी मालूम होते हैं। यहाँ रात को देर से तो नहीं आते। देवी, नहीं, शाम से पहले ही आ जाते हैं और फिर कहीं नहीं जाते। हाँ कभी कभी लाइब्रेरी अलबत्ता जाते हैं। मुन्नू, बस बस, यही बात है हुजूर, मौका मिले तो इशारे से समझा दीजिएगा सरकार कि रात को उधर न जाया करें। आदमी का दिल कितना ही साफ़ हो, लेकिन देखने वाले तो शक करने लगते हैं। इतने में ही बाबू श्याम किशोर आ गए। मुन्नू ने उन्हें सलाम किया, बाल्टी उठाई और चलता हुआ। श्याम किशोर ने पूछा, मुन्नू क्या कह रहा था? देवी, कुछ नहीं, अपने दुखड़े रो रहा था, खाने को माँगता था, दो रुपए दे दिए हैं, बातचीत बड़े ढंग से करता है। श्याम, तुम्हें तो बातें करने का मरज है, और कोई नहीं तो मेहतर ही सही। इस भूतने से न जाने तुम कैसी बातें करती हो। देवी, मुझे उसकी सूरत लेकर क्या करना है? गरीब आदमी है, अपना दुख सुनाने लगता है तो कैसे न सुनूं? बाबू साहब ने बेले का गजरा रुमाल से निकाला, देवी के गले में डाल दिया, किंतु देवी के मुख पर प्रसन्नता का कोई चिन्ह न दिखाई दिया। तिरछी निगाहों से देखकर बोली, आप आजकल दाल मंडी की सैर बहुत किया करते हैं। श्याम, कौन, मैं? देवी, जी हाँ तुम। मुझसे तो लाइब्रेरी का बहाना करके जाते हो और वहाँ जलसे में होते हो। श्याम, बिल्कुल झूठ, सोलह आने का झूठ। तुमसे कौन कहता है? यही मुन्नू? देवी, मुन्नू ने मुझसे कुछ नहीं कहा, पर मुझे तुम्हारी टोह मिलती रहती है। श्याम, तुम मेरी टोह मत लिया करो। शक करने से आदमी शक्की हो जाता है और तब बड़े बड़े अनर्थ हो जाते हैं। भला मैं दाल मंडी क्यों जाने लगा? तुमसे बढ़कर दाल मंडी में और कौन है? मैं तो तुम्हारी इन मद भरी आँखों का आशिक हूँ। अगर अप्सरा भी सामने आ जाए तो भी आँख उठाकर ना देखूँ। आज शारदा कहाँ है? देवी, नीचे खेलने चली गई है। श्याम, नीचे मत जाने दिया करो। इक्के मोटरे बग्गियाँ दौड़ती रहती हैं, न जाने कब क्या हो जाए। आज ही अर्दली बाज़ार में एक वारदात हो गई। तीन लड़के एक साथ दब गए। देवी, तीन लड़के? बड़ा गजब हो गया। किसकी मोटर थी? श्याम, इसका अभी तक नहीं पता चला। ईश्वर जानता है तुम्हें ये गजरा बहुत खिल रहा है।
देवी मुस्कुराकर, चलो, बात न बनाओ। तीसरे दिन मुन्ने ने देवी से कहा, सरकार एक जगह सगाई ठीक हो रही है, देखिए कॉल से फिर न जाइएगा, मुझे आपका बड़ा भरोसा है। देवी, देख ली औरत, कैसी है? मुन्नू, सरकार जैसी तकदीर में है, वैसी है। घर की रोटियाँ तो मिलेंगी नहीं। घर की रोटियाँ तो मिलेंगी, नहीं तो अपने हाथों ठोकना पड़ता है। क्या की मिजाज की सीधी है। हमारे जात की औरतें बड़ी चंचल होती हैं हुजूर, सैकड़ों पीछे एक भी पाक न मिलेगी। देवी, मेहतर लोग अपनी औरतों को कुछ कहते नहीं। मुन्नू, क्या कहें हुजूर, डरते हैं कि कहीं अपने आसना से चुगली खाकर हमारी नौकरी चाकरी न छुड़ा दें। मेहतराइन पर बाबू साहबों की बहुत निगाह रहती है सरकार। देवी हंसकर, चल झूठे, बाबू साहबों की औरतें क्या मेहतरानियों से भी कई गुजरी होती हैं? मुन्नू, अब सरकार कुछ न कहलाए, हुजूर को छोड़कर और तो कोई ऐसी बबुआई नहीं देखता जिसका कोई बखान करे। बहुत ही छोटा आदमी हूँ सरकार, पर बबुआइनों की तरह मेरी औरत होती तो उससे बोलने को जी न चाहता। हुजूर के चेहरे मोहरे की कोई औरत मैंने न देखी। देवी, चल झूठे, इतनी खुशामद करना किससे सीखा? मुन्नू, खुशामद नहीं करता सरकार, सच्ची बात कहता हूँ। हुजूर एक दिन खिड़की के सामने खड़ी थी, राजा मियाँ की निगाह आप पर पड़ गई। जूते की बड़ी दुकान है उनकी। अल्लाह ने जैसा धन दिया है, वैसा ही दिल भी। आपको देखते ही आँखें नीची कर ली। आज बातों बातों में हुजूर की सकल सूरत को सराहने लगे। मैंने कहा, जैसी सूरत है, वैसा सरकार को अल्लाह ने दिल भी दिया है। देवी अच्छा ये लांबा सा सांवले रंग का जवान है? मुन्नू हाँ हुजूर वही। मुझसे कहने लगे कि किसी तरह एक बार फिर उन्हें देख पाता। लेकिन मैंने डांट कर कहा, खबरदार मियाँ, जो मुझसे ऐसी बातें की, वहाँ तुम्हारी दाल ना गलेगी। देवी, तुमने बहुत अच्छा किया। निगोड़े की आँखें फूट जाए, जब इधर से जाता है, खिड़की की ओर उसकी निगाह रहती है। कह देना, इधर भूल कर भी ना ताके। मुन्नू, कह दिया है हुजूर, हुक्म हो तो चलूँ, और तो कुछ साफ़ नहीं करना है। सरकार के आने की बेला हो गई है। मुझे देखेंगे तो कहेंगे, ये क्या बातें कर रहा था? देवी, ये रोटियाँ लेते जाओ, आज चूल्हे से बच गई। मुन्नू, अल्लाह हुजूर को सलामत रखे। मेरा तो यही जी चाहता है कि इसी दरवाजे पर पड़ा रहूँ और एक टुकड़ा खा लिया करूँ। सच कहता हूँ हुजूर हुजूर को देखकर भूख प्यास जाती रहती है।
मुन्नू जा ही रहा था कि बाबू श्याम किशोर ऊपर आ पहुँचे। मुन्नू की पिछली बात उनके कान में पड़ गई थी। मुन्नू जो ही नीचे गया, बाबू साहब देवी से बोले, मैंने तुमसे कह दिया था कि मुन्नू को मुँह न लगाओ, पर तुमने मेरी बात न मानी। छोटे आदमी एक घर की बात दूसरे घर पहुँचा देते हैं। इन्हें कभी मुँह न लगाना चाहिए। भूख प्यास बंद होने की क्या बात थी? देवी, क्या जाने भूख प्यास कैसी? ऐसी तो कोई बात न थी। श्याम, थी क्यों नहीं? मैंने साफ़ सुना। देवी, मुझे तो ख्याल नहीं आता। होगी कोई बात? मैं कौन उसकी सब बातें बैठी सुना करती हूँ? श्याम तो क्या वो दीवार से बातें करता है? देखो, नीचे एक आदमी इस खिड़की की तरफ़ ताकता चला जाता है। इस मोहल्ले का मुसलमान लौंडा है। जूते की दुकान है। तुम क्यों इस खिड़की पर खड़े रहा करती हो? देवी, चिक तो पड़ी हुई है। श्याम, चिक के पास खड़े होने से बाहर का आदमी तुम्हें साफ़ देख सकता है। देवी, ये मुझे मालूम न था, अब कभी खिड़की खोलूँगी नहीं। श्याम हाँ फ़ायदा क्या? मुन्नू को अंदर मत आने दिया करो। देवी, गुसलखाना कौन साफ़ करेगा? श्याम, खैर आए, मगर उससे बातें न करनी चाहिए। आज एक नया थिएटर आया है। चलो देखाओ, सुना है इसके एक्टर बहुत अच्छे हैं। इतने में शारदा नीचे से मिठाई का दोनास लिए दौड़ती हुई आई। देवी ने पूछा, अरे, ये मिठाई किसने दी? शारदा, राजा भैया ने दी है। शारदा, राजा भैया कौन है? शारदा, वही तो जो अभी इधर से गए हैं। श्याम, वही तो नहीं जो लंबा सा सांवले रंग का आदमी है। शारदा हाँ हाँ वही है। मैं अब उनके घर रोज जाऊँगी। देवी, क्या तू उसके घर गई थी? शारदा, वही तो गोद में उठाकर ले गए थे। श्याम, तू नीचे मत जाया कर, किसी दिन मोटर के नीचे दब जाएगी, देखती नहीं कितनी मोटरें आती रहती हैं। शारदा, राजा भैया कहते थे तुम्हें मोटर पर हवा खिलाने ले चलेंगे। श्याम, तुम बैठी बैठी क्या किया करती हो, जो तुमसे एक लड़की की निगरानी भी नहीं हो सकती? देवी, इतनी बड़ी लड़की को संदूक में बंद करके नहीं रखा जा सकता। श्याम, तुम जवाब देने में बहुत तेज हो, ये मैं जानता हूँ। ये क्यों नहीं कहती कि बातें करने से फुर्सत नहीं मिलती? देवी, बातें मैं किससे करती हूँ? यहाँ तो कोई पड़ोसन भी नहीं। श्याम, मुन्नू तो है ही। देवी, होंठ दबाकर, मुन्नू क्या मेरा कोई सगा है जिससे बैठी बातें किया करती हूँ? गरीब आदमी है, अपना दुख रोता है। तो क्या कह दूँ? मुझसे तो दुत्कारते नहीं बनता।
श्याम, खैर, खाना बना लो। नौ बजे तमाशा शुरू हो जाएगा, सात बज गए हैं, देवी। तुम जाओ, देखाओ, मैं न जाऊँगी। श्याम, तुम ही तो महीनों से तमाशे की रट लगाए हुई थी। अब क्या हो गया? क्या तुमने कसम खा ली है कि ये जो बात कहे, वो कभी न मानूँगी? देवी, जाने क्यों तुम्हारा ऐसा ख्याल है? मैं तो तुम्हारी इच्छा पाकर ही कोई काम करती हूँ। मेरे जाने से कुछ और पैसे खर्च हो जाएँगे और रुपए कम पड़ जाएँगे। तो तुम मेरी जान खाने लगोगे। यही सोचकर मैंने कहा था। अब तुम कहते हो तो चली चलूँगी। तमाशा देखना किसे बुरा लगता है? नौ बजे श्याम किशोर एक तांगे पर बैठकर देवी और शारदा के साथ थिएटर देखने चले। सड़क पर थोड़ी ही दूर गए थे कि पीछे एक और तांगा पहुँचा। इस पर राजा बैठा हुआ था और उसकी बगल में हाँ उसकी बगल में बैठा था मुन्नू मेहतर, जो बाबू साहब के घर की सफ़ाई करता था। देवी ने उन दोनों को देखते ही सिर झुका लिया। उसे आश्चर्य हुआ कि राजा और मुन्नू में इतनी गाढ़ी मित्रता है कि राजा उसे तांगे पर बिठाकर सैर कराने ले जाता है। शारदा राजा को देखते ही बोल उठी, बाबूजी, देखो वो राजा भैया आ रहे हैं। राजा भैया, इधर देखो, हम लोग तमाशा देखने जा रहे हैं। राजा ने मुस्कुरा दिया और बाबू साहब मारे क्रोध के तिल मिला उठे। उन्हें ऐसा मालूम हुआ कि ये दुष्ट केवल मेरा पीछा करने के लिए आ रहे हैं। इन दोनों में ज़रूर साठ गांठ है। नहीं तो राजा मुन्नू के साथ क्यों लेता? उनसे पीछा छुड़ाने के लिए उन्होंने तांगे वाले से कहा, और तेज चलो, देर हो रही है। तांगा तेज हो गया। राजा ने भी अपना तांगा तेज किया। बाबू साहब ने जब तांगे को धीमा करने को कहा तो राजा का तांगा भी धीमा हो गया। आखिर बाबू साहब ने झुंझलाकर कहा, तुम तांगे को छावनी की ओर ले चलो, हम थिएटर नहीं जाएँगे। तांगे वाले ने उनकी ओर कौतूहल से देखा और तांगा फेर लिया। राजा का तांगा भी फिर गया। बाबू साहब को इतना क्रोध आ रहा था कि राजा को ललकारू पर डरते थे कि कहीं झगड़ा हो गया तो बहुत से आदमी जमा हो जाएँगे और व्यर्थ ही झेप होगी। लहू का घूंट पीकर रह गए। अपने ऊपर झुंझलाने लगे कि नाहक आया। क्या जानता था कि ये दोनों शैतान सिर पर सवार हो जाएँगे। मुन्नू को तो कल ही निकाल दूँगा। बारे राजा का तांगा कुछ दूर चलकर दूसरी तरफ़ मुड़ गया और बाबू साहब का क्रोध कुछ शांत हुआ, किंतु अब थिएटर जाने का समय न था। छावनी से घर लौट आए।
देवी ने कोठे पर आकर कहा, मुफ़्त में तांगे वाले को दो रुपए देने पड़े। श्याम किशोर ने उसकी ओर रक्त शोषक दृष्टि से देखकर कहा, और मुन्नू से बातें करो और खिड़की पर खड़ी हो होकर राजा की छवि दिखाओ। तुम न जाने क्या करने पर तुली हो। देवी, ऐसी बातें मुँह से निकालते तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम मेरा व्यर्थ ही अपमान करते हो। इसका फल अच्छा न होगा। मैं किसी मर्द को तुम्हारे पैरों की धूल के बराबर भी नहीं समझती। इस अभागे मेहतर की क्या हकीकत है? तुम मुझे इतना नीच समझते हो? श्याम, नहीं, मैं तुम्हें इतना नीच नहीं समझता, मगर बेसमझ ज़रूर समझता हूँ। तुम्हें इस बदमाश को कभी मुँह न लगाना चाहिए था। अब तो तुम्हें मालूम हो गया कि वो छटा हुआ शोहदा है। या अब भी कुछ शक है? देवी, मैं उसे कल ही निकाल दूँगी। मुंशी जी लेटे पर चित्त अशांत था। वो दिन भर दफ्तर में रहते थे। क्या जान सकते थे कि उनके पीछे देवी क्या करती है? वो ये जानते थे कि देवी पतिव्रता है, पर ये भी जानते थे कि अपनी छवि दिखाने का सुंदरियों को मर्ज होता है। देवी ज़रूर बन कर खिड़की पर खड़ी होती है और मोहल्ले के शोधे उसे देख देख कर मन में न जाने क्या क्या कल्पना करते होंगे। इस व्यापार को बंद कराना उन्हें अपने काबू से बाहर मालूम होता था। शोहदे वशीकरण की कला में निपुण होते हैं। ईश्वर न करे इन बदमाशों की निगाह किसी भले घर की बहू बेटी पर पड़े। इनसे पिंड कैसे छुड़ाऊं? बहुत सोचने के बाद अंत में उन्होंने वो मकान छोड़ देने का निश्चय किया। इसके सिवा उन्हें दूसरा कोई उपाय न सूझा। देवी से बोले, कहो तो ये घर छोड़ दो। इन शोहदों के बीच में रहने से आबरू बिगड़ने का भय है। देवी ने आपत्ति के भाव से कहा, जैसी तुम्हारी इच्छा। श्याम, आखिर तुम ही कोई उपाय बताओ? देवी, मैं कौन सा उपाय बताऊँ और किस बात का उपाय? मुझे तो घर छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं मालूम होती। एक दो नहीं, लाख दो लाख शोधे हो। तो क्या कुत्तों के भौंकने के भय से भला कोई अपना मकान छोड़ देता है? श्याम कभी कभी कुत्ते काट भी तो लेते हैं। देवी ने इसका कोई जवाब न दिया और तर्क करके पति की दुश्चिंताओं के बढ़ जाने का भय था। ये शक्की तो है ही, न जाने उसका क्या आशय समझ बैठे। तीसरे ही दिन श्याम बाबू ने वो मकान छोड़ दिया।
इस नए मकान में आने के एक सप्ताह के पीछे एक दिन मुन्नू सिर पर पट्टी बांधे, लाठी टेकता हुआ आया और आवाज़ दी। देवी उसकी आवाज़ पहचान गई, पर उसे दुत्कारा नहीं। किवाड़ खोल दिए। पुराने घर के समाचार जानने के लिए उसका चित्त लालायित हो रहा था। मुन्नू ने अंदर आकर कहा, सरकार, जब से आपने मकान छोड़ दिया, कसम ले लीजिए, जो उधर एक बार भी गया हूँ, उस घर को देखकर रोना आने लगता है। मेरा भी जी चाहता है कि इसी मोहल्ले में आ जाऊँ। पागल की तरह इधर उधर मारा मारा फिरा करता हूँ। सरकार किसी काम में जी नहीं लगता। बस हर घड़ी आप ही की याद आती रहती है। हुजूर जितनी परवरिश करती थी, उतनी अब कौन करेगा? ये मकान तो बहुत छोटा है। देवी, तुम्हारे ही कारण तो वो मकान छोड़ना पड़ा। मुन्नू, मेरे कारण? मुझसे कौन से खता हुई सरकार? देवी, तुम ही तो तांगे पर राजा के साथ बैठे मेरे पीछे पीछे आ रहे थे। ऐसे आदमी पर आदमी का शक होता ही है। मुन्नू, अरे सरकार, उस दिन की बात न पूछिए। राजा मियाँ को एक वकील साहब से मिलने जाना था। वो छावनी में रहते हैं। मुझे भी साथ बिठा लिया। उनका साइज़ कहीं गया हुआ था। मारे लिहाज के आपके तांगे के आगे न निकलते थे। सरकार उसे शोहदा कहते हैं। उसका सा भला आदमी मोहल्ले भर में नहीं है। पाँचों वक्त की नमाज़ पढ़ता है हुजूर। तीसों रोजे रखता है। घर में बीवी बच्चे सभी मौजूद हैं। क्या मजाल कि किसी पर बदनिगाह हो? देवी, खैर होगा। तुम्हारे सिर पर पट्टी क्यों बंधी है? मुन्नू, इसका माजरा न पूछिए हुजूर। आपकी बुराई करते किसी को देखता हूँ तो बदन में आग लग जाती है। दरवाजे पर जो हलवाई रहता था, कहने लगा, मेरे कुछ पैसे बाबूजी पर आते हैं। मैंने कहा, वो ऐसे आदमी नहीं है कि तुम्हारे पैसे हजम कर जाते। बस हुजूर, इसी बात पर तकरार हो गई। मैं तो दुकान के नीचे नाली धो रहा था। वो ऊपर से कूद कर आया और मुझे ढकेल दिया। मैं बेखबर खड़ा था। चारों खाने चित सड़क पर गिर पड़ा। चोट तो आई, पर मैंने भी दुकान के सामने बच्चा को इतनी गालियाँ सुनाई कि याद ही करते होंगे। अब घाव अच्छा हो रहा है हुजूर। देवी, राम राम, नाहक लड़ाई लेने लगे। सीधी सी बात तो थी, कह देते, तुम्हारे पैसे आते हैं तो जाकर मांग आओ। है तो शहर ही में, दूसरे देश में तो नहीं भाग गए। मुन्नू, हुजूर, आपकी बुराई सुन के नहीं रहा जाता। फिर चाहे वो अपने घर की लाट ही क्यों ना हो।
भिड़ पड़ूँगा। वो महाजन होगा तो अपने घर का। यहाँ कौन उसका दिया खाते हैं? देवी, उस घर में अभी कोई आया कि नहीं? मुन्नू, कई आदमी देखने आए हुजूर, मगर जहाँ आप रह चुकी हैं, वहाँ अब दूसरा कौन रह सकता है? हम लोगों ने उन लोगों को भड़का दिया है। राजा मियाँ तो हुजूर उसी दिन से खाना पीना छोड़ बैठे हैं। बिटिया को याद कर कर के रोया करते हैं। हुजूर को हम गरीबों की याद काही को आती होगी। देवी, याद क्यों नहीं आती? मैं आदमी नहीं हूँ। जानवर तक थान छूटने पर दो चार दिन चारा नहीं खाते। ये पैसे लो, कुछ बाज़ार से लाकर खा लो, भूखे होंगे। मुन्नू, हुजूर की दुआ से खाने की तंगी नहीं है। आदमी का दिल देखा जाता है हुजूर, पैसों की कौन बात है? आपका दिया तो खाते ही हैं। हुजूर का मिजाज ऐसा कि आदमी बिना कौड़ी का गुलाम हो जाता है। तो अब चलूँगा हुजूर, बाबूजी आते होंगे। कहेंगे, ये शैतान यहाँ फिर आ पहुँचा। देवी, अभी उनके आने में बड़ी देर है। मुन्नू, ओहो, एक बात तो भूल ही गया। राजा मियाँ बिटिया के लिए ये खिलौना दिए थे। बातों में ऐसा भूल गया कि इनकी सुध ही न रही। कहाँ है बिटिया? देवी, अभी तो मदरसे से नहीं आई, मगर इतने खिलौने लाने की क्या ज़रूरत थी? अरे, राजा ने गजब ही कर दिया। भेजना ही था तो दो चार आने के खिलौने भेज देते। अकेली मेम तीन चार रुपए से कम की ना होगी। कुल मिलाकर तीस पैंतीस रुपए से कम के खिलौने नहीं है। मुन्नू, क्या जाने सरकार, मैंने तो कभी खिलौने नहीं खरीदे। तीस पैंतीस रुपए के ही होंगे। तो उनके लिए कौन सी बड़ी बात है? अकेली दुकान से पचास रुपए रोज की आमदनी है हुजूर। देवी, नहीं, इनको लौटा ले जाओ। इतने खिलौने लेकर वो क्या करेगी? मैं सिर्फ़ एक मेम रखे लेती हूँ। मुन्नू, हुजूर, राजा मियाँ को बड़ा रंज होगा। मुझे तो जीता ही न छोड़ेंगे। बड़े ही मोहब्बती आदमी है हुजूर। बीवी दो चार दिन के लिए मैके चली जाती है तो बेचैन हो जाते हैं। सहसा शारदा पाठशाला से आ गई और खिलौने देखते ही उन पर टूट पड़ी। देवी ने डांट कर कहा, क्या करती है? मेम ले ले और सब लेकर क्या करेगी? शारदा, मैं तो सब लूँगी। मेम को मोटर पर बैठाकर दौड़ाऊँगी, कुत्ता पीछे पीछे दौड़ेगा, इन बर्तनों में गुड़िया के खाने बनाऊँगी। कहाँ से आए हैं अम्मा? बता दो। देवी, कहीं से नहीं आए। मैंने देखने को मंगवाए थे, तू इनमें से कोई एक ले ले। शारदा, कहाँ से लाए हो मुन्नू? बता दो। मुन्नू, तुम्हारे राजा भैया ने तुम्हारे लिए भेजे हैं।
शारदा, राजा भैया ने भेजे हैं। ओहो, नाच कर। राजा भैया बड़े अच्छे हैं। कल अपनी सहेलियों को दिखाऊँगी, किसी के पास ऐसे खिलौने न निकलेंगे। देवी अच्छा मुन्नू, अब तुम जाओ। राजा मियाँ से कह देना, फिर यहाँ खिलौने न भेजे। मुन्नू चला गया। तो देवी ने शारदा से कहा, ला बेटी, तेरे खिलौने रख दो। बाबूजी देखेंगे तो बिगड़ेंगे और कहेंगे कि राजा मियाँ के खिलौने क्यों लिए? तोड़ ताड़ कर फेंक देंगे। भूल कर भी उनसे खिलौनों की चर्चा न करना। शारदा हाँ अम्मा, रख दो। बाबूजी तोड़ देंगे। देवी, उनसे कभी मत कहना कि राजा भैया ने खिलौने भेजे थे, नहीं तो बाबूजी राजा भैया को मारेंगे और तुम्हारे कान भी काट लेंगे। कहेंगे, लड़की भिकमंगी है, सबसे खिलौने मांगती फिरती है। शारदा हाँ अम्मा, रख दो, बाबूजी तोड़ देंगे। इतने में बाबू श्याम किशोर भी दफ्तर से आ गए। बहुत चढ़ी हुई थी। आते ही आते बोले, वो शैतान मुन्नू इस मोहल्ले में फिर आने लगा है। मैंने आज उसे देखा, क्या यहाँ भी आया था? देवी ने हिचकिचाते हुए कहा, हाँ, आया तो था, श्याम, और तुमने आने दिया। मैंने मना न किया था कि उसे कभी अंदर कदम न रखने देना। देवी आकर द्वार खटखटाने लगा। तो क्या करती? श्याम, तुमने आज भी न कहा होगा, यहाँ मत आया करो। देवी, मुझे इसका ख्याल न रहा, और अब वो यहाँ क्या करने आएगा? श्याम, जो करने आज आया था, वही करने फिर आएगा। तुम मेरे मुँह में कालिख लगाने पर तुली हुई हो। देवी ने क्रोध में ऐंठ कर कहा, मुझसे तुम ऊट पटांग बातें मत किया करो, समझ गए? तुम्हें ऐसी बातें मुँह से निकालते शर्म नहीं आती? एक बार पहले भी तुमने कुछ ऐसी ही बात कही थी, आज फिर तुम वही बात कर रहे हो। अगर तीसरी बार ये शब्द मैंने सुने तो नतीजा बुरा होगा, इतना कहे देती हूँ। तुमने कोई वैश्य समझ लिया है? श्याम, मैं नहीं चाहता कि वो मेरे घर आए। देवी तो मना क्यों नहीं कर देते? मैं तुम्हें रोकती हूँ। श्याम, तुम क्यों नहीं मना कर देती? देवी, तुम्हें कहते हुए शर्म आती है? श्याम, मेरा मना करना व्यर्थ है। मेरे मना करने पर तुम्हारी इच्छा पाकर उसका आना जाना होता रहेगा। देवी ने होंठ दबाकर कहा अच्छा अगर वो आता ही रहे तो क्या हानि है? मेहतर सभी घरों में आया जाया करते हैं।
श्याम, अगर मैंने मुन्नू को कभी अपने द्वार पर फिर देखा तो तुम्हारी कुशल नहीं, इतना समझाए देता हूँ। ये कहते हुए श्याम किशोर नीचे चले गए और देवी स्तंभित सी खड़ी रह गई। तब उसका हृदय इस अपमान, लांछन और अविश्वास के आघात से पीड़ित हो उठा। वो फूट फूट कर रोने लगी। उसको सबसे बड़ी चोट जिससे लगी वो ये थी कि मेरे पति मुझ पर इतना नीच, इतनी निर्लज समझते हैं। जो काम वेश्या भी न करेगी, उसका संदेह मुझ पर कर रहे हैं। श्याम किशोर के आते ही शारदा अपने खिलौने उठाकर भाग गई थी कि कहीं बाबूजी तोड़ न डाले। नीचे जाकर वो कुछ सोचने लगी कि इन्हें कहाँ छिपा कर रखूँ। वो इसी सोच में थी कि उसकी एक सहेली आँगन में आ गई। शारदा उसे अपने खिलौने दिखाने के लिए आतुर हो गई। इस प्रलोभन को वो किसी तरह रोक न सकी। अभी तो बाबूजी ऊपर हैं, कौन इतनी जल्दी आए जाते हैं? तब तक क्यों न सहेली को अपने खिलौने दिखा दूँ। उसने सहेली को बुला लिया और दोनों नए खिलौने देखने में मग्न हो गई कि बाबू श्याम किशोर के नीचे आने की खबर भी उन्हें न हुई। श्याम किशोर खिलौने देखते ही झपट कर शारदा के पास जा पहुँचे और पूछा, तूने ये खिलौने कहाँ पाए? शारदा की गिग्गी बंद गई। मारे भय के थर थर कांपने लगी। मुँह से एक शब्द भी न निकला। श्याम किशोर ने फिर गरज कर पूछा, बोलती क्यों नहीं? तुझे किसने खिलौने दिए? शारदा रोने लगी। तब श्याम किशोर ने उसे फुसलाकर कहा, रो मत, हम तुझे मारेंगे नहीं। तुझसे इतना ही पूछते हैं, तूने ऐसे सुंदर तूने ऐसे सुंदर खिलौने कहाँ पाए? इस तरह दो चार बार दिलासा देने से शारदा कुछ धैर्य बंधा। इस तरह दो चार बार दिलासा देने से शारदा को कुछ धैर्य बंधा। उसने सारी कथा कह सुनाई। आह, अनर्थ! इससे कहीं अच्छा होता कि शारदा मौन ही रहती। उसका गूँगी हो जाना भी इससे अच्छा था। देवी कोई बहाना करके बला सिर से टाल देती, पर होनहार को कौन टाल सकता है? श्याम किशोर के रोम रोम से ज्वाला निकलने लगी। खिलौने वहीं छोड़कर वो धम धम करते हुए ऊपर गए और देवी के कंधे दोनों हाथों से झंझोड़ कर बोले, तुम्हें इस घर में रहना है या नहीं? साफ़ साफ़ कह दो। देवी अभी तक खड़ी सिसकियाँ ले रही थी। ये निर्मम प्रश्न सुनकर उसके आँसू गायब हो गए। किसी भारी विपत्ति की आशंका ने इस हल्के से आघात को भुला दिया, जैसे घातक की तलवार देखकर कोई प्राणी रोगशैया से उठकर भागे। श्याम किशोर की ओर भयातुर नेत्रों से देखा, पर मुँह से कुछ न बोली। उसका एक एक रोम मौन भाषा में कुछ बोल रहा था। इस प्रश्न का क्या मतलब है?
श्याम किशोर ने फिर कहा, तुम्हारी जो इच्छा हो साफ़ साफ़ कह दो। अगर मेरे साथ रहते रहते तुम्हारा जी उब गया हो तो तुम्हें अख्तियार है। मैं तुम्हें कैद करके नहीं रखना चाहता। मेरे साथ तुम्हें छल कपट करने की ज़रूरत नहीं। मैं सहज तुम्हें विदा करने को तैयार हूँ। जब तुमने मन में एक बात निश्चय कर ली तो मैंने भी निश्चय कर लिया है। तुम इस घर में अब नहीं रह सकती। रहने योग्य नहीं हो। देवी ने आवाज़ संभाल कर कहा, तुम्हें आजकल क्या हो गया है जो हर वक्त जहर उगलते रहते हो? अगर मुझसे जी उब गया तो जहर दे दो। जला जलाकर क्यों जान मारते हो? मेहतर से बातें करना तो ऐसा अपराध न था। जब उसने आकर पुकारा तो मैंने आकर द्वार खोल दिया। अगर मैं जानती कि जरा सी बात का बतंगड़ हो जाएगा तो उसे दूर ही से दुत्कार देती। श्याम, जी चाहता है तालू से जबान खींच ले। बातें होने लगी, इशारे होने लगे, तोहफे आने लगे। अब बाकी क्या रहा? देवी, क्यों नाहक घाव पर नमक छिड़कते हो? एक अबला की जान लेकर कुछ पाना पाओगे। श्याम, मैं झूठ कहता हूँ? देवी, हाँ झूठ कहते हो। श्याम, ये खिलौने कहाँ से आए? देवी का कलेजा धक से हो गया। काटो तो बदन में लहू नहीं। समझ गई, इस वक्त ग्रह बिगड़े हुए हैं। सर्वनाश के सभी संयोग मिलते जाते हैं। ये निगोड़े खिलौने न जाने किस बुरी साइट में आए। मैंने लिए ही क्यों? उसी वक्त लौटा क्यों न दिए? बात बनाकर बोली, आग लगे, वही खिलौने तोहफे हो गए। बच्चे को कोई कैसे रोके? किसी की मानते हैं? कहती रही मत ले, मगर ना मानी। तो मैं क्या करती? हाँ ये जानती कि इन खिलौनों में मेरे जान मारी जाएगी तो ज़बरदस्ती छीन कर फेंक देती। श्याम, इनके साथ और कौन कौन सी चीज़ें आई हैं? भला चाहती हो तो अभी लाओ। देवी, जो कुछ आया होगा इसी घर में होगा। देख क्यों नहीं लेते? इतना बड़ा घर भी नहीं है कि दो चार दिन देखने में लग जाएँ। श्याम, मुझे इतनी फुर्सत नहीं है। खैरियत इसी में है कि जो चीज़ें आई हो, लाकर मेरे सामने रख दो। ये तो हो नहीं सकता कि लड़की के लिए खिलौने आए और तुम्हारे लिए कोई सौगात ना आए। तुम भरी गंगा में कसम खाओ तो मुझे विश्वास ना आएगा। देवी तो घर में देख क्यों नहीं लेते? श्याम किशोर ने घूसा तान कर कहा, कह दिया मुझे फुर्सत नहीं है। सीधे से सारी चीज़ें लाकर रख दो, नहीं तो इसी दम गला दबाकर मार डालूँगा।
देवी, मारना हो तो मार डालो। जो चीज़ें आई ही नहीं, उन्हें मैं दिखा कहाँ से दूँ? श्याम किशोर ने क्रोध से उन्मत्त होकर देवी को इतनी ज़ोर से धक्का दिया कि वो चारों खाने चित ज़मीन पर गिर पड़ी। तब उसके गले पर हाथ रखकर बोले, दबा दूँ गला? ना दिखलाएगी तू उन चीज़ों को? देवी, जो अरमान हो पूरा कर लो। श्याम, खून पी जाऊँगा। तूने समझा क्या है? देवी, अगर दिल की प्यास बुझती हो तो पी जाओ। श्याम, फिर तो उस मेहतर से बातें ना करोगी। अगर अब कभी मुन्नू या उस शोहदे को द्वार पर देखा तो उसका गला काट लूँगा। ये कहकर बाबूजी ने देवी को छोड़ दिया और बाहर चले गए। लेकिन देवी उसी दशा में बड़ी देर तक पड़ी रही। उसके मन में इस समय प्रति प्रेम की मर्यादा रक्षा का लेश भी न था। उसका अंतकरण प्रतिकार के लिए विकल हो रहा था। इस वक्त अगर वो सुनती कि श्याम किशोर को किसी ने बाज़ार में जूतों से पीटा तो कदाचित वो खुश होती। कई दिनों तक पानी से भीगने के बाद आज वो झोंका पाकर प्रेम की दीवार भूमि पर गिर पड़ी और मन की रक्षा करने वाली कोई साधना न रही। आज केवल संकोच और लोक लाज की हल्की सी रस्सी रह गई थी, जो एक झटके में टूट सकती है। श्याम किशोर बाहर चले गए तो शारदा भी अपने खिलौने लिए हुए घर से बाहर निकली। बाबूजी खिलौनों को देखकर कुछ बोले नहीं। तो अब उसे किसकी चिंता और किसका भय? अब वो क्यों ना अपनी सहेलियों को खिलौने दिखाए? सड़क के उस पार एक हलवाई का मकान था। हलवाई की लड़की अपने द्वार पर खड़ी थी। शारदा उसे खिलौने दिखाने चली। बीच में सड़क थी। सवारी गाड़ियों और मोटर का तांता बंधा हुआ था। शारदा को अपनी धुन में किसी बात का ध्यान न रहा। बालोचित उत्सुकता से भरी हुई वो खिलौना लिए दौड़ी। वो क्या जानती थी कि मृत्यु भी उसी तरह प्राणों का खिलौना खेलने के लिए दौड़ी जा रही है। सामने एक मोटर आती हुई दिखाई दी। दूसरी ओर से एक बग्घी आ रही थी। शारदा ने चाहा दौड़कर उस पार निकल जाए। मोटर ने बिगुल बजाया। शारदा ने ज़ोर मारा कि सामने से निकल जाए, पर होनहार को कौन टालता। मोटर बालिका को रौनती हुई चली गई। सड़क पर एक मांस की लोथ पड़ी रह गई। खिलौने ज्यों के त्यों थे। उनमें से एक भी न टूटा था। खिलौने रह गए, खेलने वाला चला गया। दोनों में कौन स्थायी है और कौन अस्थायी, इसका फैसला कौन करे?
चारों ओर से लोग दौड़ पड़े। अरे, ये तो बाबूजी की लड़की है, जो ऊपर वाले मकान में रहते हैं। लोथ कौन उठाए? एक आदमी ने लपक कर द्वार पर पुकारा, बाबूजी, आपकी लड़की तो सड़क पर नहीं खेल रही थी। जरा नीचे तो आइए। देवी ने छज्जे पर खड़े होकर सड़क की ओर देखा तो शारदा की लोथ पड़ी हुई थी। चीख मारकर बेतहाशा नीचे दौड़ी और सड़क पर आकर बालिका को गोद में उठा लिया। उसके पैर थर थर कांपने लगे। इस व्रजपात ने उसे स्तंभित कर दिया। रोना भी ना आया। मोहल्ले के कई आदमी पूछने लगे, बाबूजी कहाँ गए हैं? उनको कैसे बुलाया जाए? देवी क्या जवाब देती? वो तो संज्ञाहीन हो गई थी। लड़की की लाश को गोद में लिए उसके रक्त से अपने वस्त्रों को भिगोती। आकाश की ओर ताक रही थी। मानो देवता से पूछ रही हो, क्या सारी विपत्तियाँ मुझी पर? अंधेरा होता जाता था, पर बाबूजी का पता नहीं, कुछ मालूम भी नहीं, वो कहाँ गए हैं। धीरे धीरे नौ बजे, पर अब तक बाबूजी न लौटे। इतनी देर तक बाहर न रहते, क्या आज ही उन्हें भी गायब होना था? दस बज गए। अब देवी रोने लगी। उसे लड़की की मृत्यु का इतना दुख ना था जितना अपनी असमर्थता का। वो कैसे शव की दाह क्रिया करेगी? कौन उसके साथ जाएगा? क्या इतनी रात गए कोई उसके साथ चलने पर तैयार होगा? अगर कोई ना गया तो उसे अकेले जाना पड़ेगा। क्या रात भर लोथ पड़ी रहेगी? ज्यों ज्यों सन्नाटा होता जाता था, देवी को भय होता था। वो पछता रही थी कि शाम ही को क्यों ना इसे लेकर चली गई। ग्यारह बजे थे। सहसा किसी ने द्वार खोला। देवी उठकर खड़ी हो गई। समझी बाबूजी आ गए। उसका हृदय उमड़ रहा था और वो रोती हुई बाहर आई। पर आह, ये बाबूजी न थे, पुलिस के आदमी थे जो इस मामले की तहकीकात करने आए थे। पाँच बजे की घटना थी। तहकीकात होने लगी ग्यारह बजे। आखिर थानेदार भी तो आदमी है, वो भी तो संध्या समय घूमने फिरने जाता ही है। घंटे भर तक तहकीकात होती रही। देवी ने कहा, अब संकोच से काम न चलेगा। थानेदार ने उससे जो कुछ पूछा उसका उत्तर उसने निसंकोच भाव से दिया। जरा भी न शर्माई, जरा भी न झिझकी। थानेदार भी दंग रह गया। जब सबके बयान लिखकर दरोगा जी चलने लगे तो देवी ने कहा, आप उस मोटर का पता लगाएँगे? दरोगा, अब तो शायद ही उसका पता लगे। देवी तो उसकी कुछ सजा ना होगी? दरोगा, मजबूरी है, किसी को नंबर भी तो मालूम नहीं। देवी, सरकार इसका कुछ इंतज़ाम नहीं करती। गरीबी के बच्चे इसी तरह कुचले जाते हैं। दरोगा, इसका क्या इंतज़ाम हो सकता है? मोटरें तो बंद नहीं हो सकती। देवी, कम से कम पुलिस वालों को यह देखना चाहिए कि शहर में कोई बहुत तेज न चलाए। मगर आप लोग ऐसा क्यों करने लगे? आपके अफसर भी तो मोटरों पर बैठते हैं। आप उनकी मोटरें रोकेंगे तो नौकरी कभी रहेगी? थानेदार लज्जित हो चला। जब लोग सड़क पर पहुँचे तो एक सिपाही ने कहा, मेहरिया बड़ी टनमन दिखत है। थानेदार, अजी इसने तो मेरा नात का बंद कर दिया। किस गजब का हुस्न पाया है। मगर कसम ले लो, जो मैंने एक बार भी उसकी तरफ़ निगाह की हो। ताकने की हिम्मत ना पड़ती थी। बाबू श्याम किशोर बारह बजे के बाद नशे में चूर घर पहुँचे। उन्हें यह खबर रास्ते में ही मिल गई थी। रोते हुए घर में दाखिल हुए। देवी भरी बैठी थी। सोच रखा था, आज चाहे जो हो जाए, पर फटकारूँगी ज़रूर। पर उनको रोते देखा तो सारा गुस्सा गायब हो गया। खुद भी रोने लगी। दोनों बड़ी देर तक रोते रहे। इस विपत्ति ने दोनों के हृदय को एक दूसरे की ओर बड़े ज़ोर से खींचा। उन्हें ऐसा ज्ञात हुआ कि उनमें फिर पहले का सा प्रेम जागृत हो गया है। प्रातःकाल जब लोग दाह क्रिया करके लौटे तो श्याम किशोर ने देवी की ओर स्नेह से देखकर करुण स्वर में कहा, तुम्हारा जी अकेले कैसे लगेगा? देवी, तुम दस पाँच दिन की छुट्टी ना ले सकोगे? श्याम, यही तो मैं भी सोचता हूँ, पंद्रह दिन की छुट्टी ले लो। श्याम बाबू दफ्तर छुट्टी लेने चले गए। इस विपत्ति में भी आज देवी का हृदय जितना प्रसन्न था, उतना उधर महीनों से न हुआ था। बालिका को खोकर वो विश्वास और प्रेम पा गई थी और ये उसके आँसू पोंछने के लिए कुछ कम न था। आह, अभागिन, खुश मत हो, तेरे जीवन का वो अंतिम कांड होना अभी बाकी है, जिसकी तू कल्पना भी नहीं कर सकती। दूसरे दिन बाबू श्याम किशोर घर पर ही थे कि मुन्नू ने आकर सलाम किया। श्याम किशोर ने जरा कड़ी आवाज़ में पूछा, क्या है जी, तुम क्यों बार बार यहाँ आया करते हो? मुन्नू बड़े दीन भाव से बोला, मालिक, कल की बात जो सुनता है उसी को रंज होता है।
मैं तो हुजूर का गुलाम ठहरा, अब नौकर नहीं तो क्या? सरकार का नमक तो खा चुका हूँ, भला वो कभी हड्डियों से निकल सकता है? कभी कभी हाल हवाल पूछने आ जाता हूँ। जब से कल वाली बात सुनी है हुजूर, ऐसा कसक हो रहा हूँ कि क्या कहूँ। कैसी प्यारी प्यारी बच्ची थी कि देखकर दुख दूर हो जाता था। मुझे देखते ही मुन्नू मुन्नू कहकर दौड़ती थी। जब गैरों को ये हाल है तो हुजूर के दिल पर जो बीत रही होगी, हुजूर ही जानते होंगे। श्याम बाबू कुछ नर्म होकर बोले, ईश्वर की मर्ज़ी में इंसान का क्या चारा? मेरा तो घर ही अंधेरा हो गया। अब यहाँ रहने को जी नहीं चाहता। मुन्नू, मालकिन तो और भी बेहाल होगी। श्याम, हुआ ही चाहे, मैं तो उसे शाम सवेरे खेला लिया करता था। माँ तो दिन भर साथ रहती थी। मैं तो काम धंधों में भूल भी जाऊँगा। वो कहाँ भूल सकती है? उसकी तो सारी ज़िंदगी का रोना है। पति को मुन्नू से बातें करते सुनकर देवी ने कोठे पर से आँगन की ओर देखा। मुन्नू को देखकर उसकी आँखों में बेअख्तियार आँसू भर आए। बोली, मुन्नू, मैं तो लुट गई। मुन्नू, हुजूर, अब सबर कीजिए। रोने धोने से क्या फ़ायदा? यही सब अंधेरे देखकर तो कभी कभी अल्लाह मियाँ को जालिम कहना पड़ता है। जो बेईमान है, दूसरों का गला काटते फिरते हैं, उनसे अल्लाह मियाँ भी डरते हैं। जो सीधे और सच्चे हैं, उन्हीं पर आफत आती है। मुन्नू देवी को दिलासा देता रहा। श्याम बाबू भी उसकी बातों का समर्थन करते जाते थे। जब वो चला गया तो बाबू साहब ने कहा, आदमी तो कुछ बुरा नहीं मालूम होता। देवी ने कहा, मोहब्बती आदमी है। रंज ना होता तो यहाँ क्यों आता? पंद्रह दिन गुजर गए। बाबू साहब फिर दफ्तर जाने लगे। मुन्नू इस बीच में फिर कभी ना आया। अब तक तो देवी का दिन पति से बातें करने में कट जाता था, लेकिन अब उनके चले जाने पर उसके बार बार शारदा की याद आती। प्राय सारा दिन रोते कटता था। मोहल्ले की दो चार नीच जाति की औरतें आती थी, लेकिन देवी का मन उनसे न मिलता था। झूठी सहानुभूति दिखाकर देवी से कुछ ऐंठना चाहती थी। एक दिन कोई चार बजे मुन्नू फिर आया और आँगन में खड़ा होकर बोला, मालकिन, मैं हूँ मुन्नू, जरा नीचे आ जाइएगा। देवी ने ऊपर से ही पूछा, क्या काम है, कहो तो।
मुन्नू, जरा आइए तो। देवी नीचे आई तो मुन्नू ने कहा, राजा मियाँ बाहर खड़े हैं और हुजूर से मातमपुरसी करते हैं। देवी ने कहा, जाकर कह दो, ईश्वर की जो मर्ज़ी थी वो हुई। राजा दरवाजे पर खड़ा था। ये बातें उसने साफ़ सुनी। बाहर से ही बोला, खुदा जानता है, जब से ये खबर सुनी है, दिल के टुकड़े हुए जाते हैं। मैं जरा दिल्ली चला गया था, आज ही लौट कर आया हूँ। अगर मेरी मौजूदगी में वो वारदात हुई होती तो और क्या कर सकता था? मगर मोटर वाले को बिना सजा कराए न छोड़ता, चाहे वो किसी राजा ही की मोटर होती। सारा शहर छान डालता। बाबू साहब चुप होके बैठे रहे। ये भी कोई बात है? मोटर चलाकर क्या कोई किसी की जान ले लेगा? फूल सी मासूम बच्ची को जालिमों ने मार डाला। हाय, अब कौन मुझे राजा भैया कहकर पुकारेगा? खुदा की कसम, उसके लिए दिल्ली से टोकरी भर खिलौने ले आया हूँ। क्या जानता था कि यहाँ सितम हो गया। मुन्नू देख, ये तावीज ले जाकर बहूजी को दे दे, इसे अपने जूड़े में बाँध लेंगी। खुदा ने चाहा तो उन्हें किसी की दहशत या खटका न रहेगा। उन्हें बुरे बुरे ख्वाब दिखाई देते होंगे। रात की नींद उचट जाती होगी। दिल घबराया करता होगा। ये सारी शिकायतें इस तावीज से दूर हो जाएँगी। मैंने एक पहुँचे हुए फकीर से ये तावीज मंगवाया है। इसी तरह से राजा और मुन्नू उस वक्त एक न एक बहाने से द्वार से न टले, जब तक बाबू साहब आते न दिखाई दिए। श्याम किशोर ने उन दोनों को जाते देख लिया। ऊपर जाकर गंभीर भाव से बोले, राजा क्या करने आया था? देवी, यूँ ही मातमपुरसी करने चला आया। आज दिल्ली से आया है। यह खबर सुनकर दौड़ा आया था। श्याम, मर्द मर्दों से मातमपुरसी करते हैं या औरतों से? देवी, तुम ना मिले तो मुझी से शोक प्रकट करने चला आया। श्याम, इसके ये माने कि जो आदमी मुझसे मिलने आए, वो मेरे न रहने पर तुमसे मिल सकता है। इसमें कोई हर्ज नहीं, क्यों? देवी, सबसे मिलने मैं थोड़े ही जा रही हूँ। श्याम तो राजा क्या मेरा साला है या ससुरा? देवी, तुम तो जरा सी बात पर झल्लाने लगते हो। श्याम, ये जरा सी बात है, एक भले घर की स्त्री एक शोहदे से बात करे, ये जरा सी बात है तो बड़ी सी बात किसे कहते हैं? ये जरा सी बात नहीं है कि यदि मैं तुम्हारी गर्दन घोट दूँ तो मुझे पाप न लगेगा। देखता हूँ फिर तुमने वही रंग पकड़ा। इतनी बड़ी सजा पाकर भी तुम्हारी आँखें नहीं खुली। अब की क्या मुझे ले बीतना चाहती हो?
देवी सन्नाटे में आ गई। एक तो लड़की का शोक, उस पर ये अपशब्दों की बौछार और भीषण आक्षेप। उसके सिर में चक्कर सा आ गया, बैठकर रोने लगी। इस जीवन से तो मौत कहीं अच्छी, केवल यही शब्द उसके मुँह से निकले। बाबू साहब गरज कर बोले, यही होगा। घबराओ मत, यही होगा। तुम मरना चाहती हो तो मुझे भी तुम्हारे अमर होने की आकांक्षा नहीं है। जितनी जल्द तुम्हारे जीवन का अंत हो जाए, उतना ही अच्छा। कुल में कलंक तो ना लगेगा। देवी ने सिसकियाँ लेते हुए कहा, क्यों एक अबला पर इतना अन्याय करते हो? तुम्हें जरा भी दया नहीं आती? श्याम, मैं कहता हूँ चुप रह। देवी, क्यों चुप रहूँ? क्या किसी की जबान बंद कर दोगे? श्याम, फिर बोले जाती है, मैं उठकर सिर तोड़ दूँगा। देवी, क्या सिर तोड़ देंगे? कोई ज़बरदस्ती है? श्याम अच्छा तो बुला, देखे तेरा कौन हिमायती है। ये कहते हुए बाबू साहब झल्लाकर उठे और देवी को कई थप्पड़ और घूंसे लगा दिए। मगर वो न रोई, न चिल्लाई, न जबान से एक शब्द निकाला। केवल अर्थ शून्य नेत्रों से पति की ओर ताकती रही। मानो ये निश्चय करना चाहती थी कि ये आदमी है या कुछ और। जब श्याम किशोर मारपीट कर अलग खड़े हो गए तो देवी ने कहा, दिल के अरमान अभी ना निकले हो तो और निकाल लो, फिर शायद अवसर न मिले। श्याम किशोर ने जवाब दिया, सिर काट लूँगा, सिर, तू है किस फेर में? ये कहते हुए वो नीचे चले गए। झटके के साथ किवाड़ खोला, धमाके के साथ बंद किया और कहीं चले गए। अब देवी की आँखों से आँसू की नदी बहने लगी। रात के दस बज गए। श्याम किशोर घर न लौटे। रोते रोते देवी की आँखें सूज आई। क्रोध में मधुर स्मृतियों का लोप हो जाता है। देवी को ऐसा ज्ञान होता था कि श्याम किशोर को उसके साथ कभी प्रेम ही न था। कुछ दिनों वो उसका मुँह अवश्य जोते रहते थे, लेकिन वो बनावटी प्रेम था। उसके यौवन का आनंद लूटने ही के लिए उससे मीठी मीठी प्यार प्यारी बातें किया करते थे। उसे छाती से लगाया जाता था, उसे कलेजे पर सुलाया जाता था। वो सब दिखावा था, स्वांग था। उसे याद ही ना आता था कि कभी उससे सच्चा प्रेम किया हो। अब वो रूप नहीं रहा, वो यौवन नहीं रहा, वो नवीनता नहीं रही। फिर उसके साथ क्यों ना अत्याचार किया जाए? उसने सोचा, कुछ नहीं, अब इनका दिल मुझसे फिर गया है। नहीं तो क्या इस जरा सी बात पर यूँ टूट पड़ते? कोई ना कोई लांछन लगाकर मुझसे गला छुड़ाना चाहते हैं। यही बात है।
तो मैं क्यों इनकी रोटियाँ और इनकी मार खाने के लिए इस घर में पड़ी रहूँ? जब प्रेम ही नहीं रहा तो मेरे यहाँ रहने पर धिक्कार है। मैके में कुछ न सही, ये दुर्गति न होगी। इनकी यही इच्छा है तो यही सही। मैं भी समझ लूँगी कि विधवा हो गई। ज्यो ज्यो रात गुजरती थी, देवी के प्राण सूखे जाते थे। उसे ये धड़का समाया हुआ था कि कहीं वो आकर फिर न मारपीट शुरू कर दे। कितने क्रोध में भरे हुए यहाँ से गए। वह री तकदीर। अब मैं इतनी नीच हो गई हूँ कि मेहतरों से, जूते वालों से आशनाएँ करने लगी। इस भले आदमी को ऐसी बातें मुँह से निकालते हुए शर्म भी न आती। न जाने इनके मन में ऐसी बातें कैसे आती हैं। कुछ नहीं, वो स्वभाव के नीच, दिल के मैले, स्वार्थी आदमी है। नीचों के साथ नीच ही बनना चाहिए। मेरी भूल थी कि इतने दिनों से उनकी घुड़कियाँ सहती रही। यहाँ इज़्ज़त नहीं, मर्यादा नहीं, प्रेम नहीं, विश्वास नहीं, वहाँ रहना बेवफाई है। कुछ मैं इनके हाथों बिक तो नहीं गई कि ये जो चाहे करें, मारे या काटे, पड़ी सहा करो। सीता जैसी पत्नियाँ होती थी तो राम जैसे पति भी तो होते थे। देवी को अब ऐसी शंका होने लगी कि कहीं श्याम किशोर आते ही सचमुच उसका गला न दबा दे या छुरी भोंक दे। वो समाचार पत्रों में ऐसी कई हरजाइयों की खबरें पढ़ चुकी थी। शहर ही में ऐसी घटनाएँ हो चुकी थी। मारे भय के वो थर थरा उठी। यहाँ रहने से प्राणों की कुशलना थी। देवी ने कपड़ों की एक छोटी सी बकुची बांधी और सोचने लगी, यहाँ से कैसे निकलूं और फिर यहाँ से निकलकर जाऊँ कहाँ? कहीं इस वक्त मुन्नू का पता लग जाए तो बड़ा काम निकलता। वो मुझे क्या मैके ना पहुँचा देता? एक बार मैके पहुँच भर जाती, फिर तो लाला सिर पटक कर रह जाएँ, भूल कर भी ना आओ। ये भी क्या याद करेंगे? रुपए क्यों छोड़ दूँ जिसमें ये मज़े से गुलछर्रे उड़ाए? मैंने ही तो काट छांट कर जमा किए। इनकी कौन सी ऐसी बड़ी कमाई थी? खर्च करना चाहती तो कौड़ी न बचती, पैसा पैसा बचाती रहती थी। देवी ने जाकर नीचे के किवाड़ बंद किए, फिर संदूक खोलकर अपने सारे जेवर और रुपए निकालकर बकुची में बाँध लिए। सबके सब करेंसी नोट थे, विशेष बोझ भी न हुआ। एकाएक किसी ने सदर दरवाजे पर ज़ोर से धक्का मारा। देवी सहम उठी। ऊपर से झाँक कर देखा, श्याम बाबू थे। उसकी हिम्मत ना पड़ी कि जाकर द्वार खोल दे। फिर तो बाबू साहब ने इतने ज़ोर से धक्के मारने शुरू किए, मानो किवाड़ ही तोड़ डालेंगे। इस तरह द्वार खुलवाना ही उनके चित्त की दशा का साफ़ प्रकट कर रहा था। देवी शेर के मुँह में जाने का साहस न कर सकी।
आखिर श्याम किशोर ने चिल्लाकर कहा, ओ डैम, किवाड़ खोल। ओ ब्लडी, किवाड़ खोल, अभी खोल। देवी की रही सही हिम्मत भी जाती रही। श्याम किशोर नशे में चूर था। होश में शायद दया आ जाती, इसलिए शराब पी कर आए थे। किवाड़ तो ना खोलूँगी, चाहे तोड़ ही डालो। अब तुम इस घर में ना आने पाओगे। मारोगे तो कहाँ से? तुम्हें खूब पहचान गई। श्याम किशोर पंद्रह बीस मिनट तक शोर मचाने और किवाड़ हिलाने के बाद ऊल जलूल बकते चले गए। दो चार पड़ोसियों ने फटकार भी सुनाई। आप भी तो पढ़े लिखे आदमी होकर आधी रात को घर चलते हैं। नींद ही तो है, नहीं खुलती तो क्या कीजिएगा? जाइए, किसी यार दोस्त के घर लेटे रहिए। सवेरे आइएगा। श्याम किशोर के जाते ही देवी ने बकुची उठाई और धीरे धीरे नीचे उतरी। जरा देर उसने कान लगाकर आहट ली कि कहीं श्याम किशोर खड़े तो नहीं हैं। जब विश्वास हो गया कि वो चले गए तो धीरे से द्वार खोला और बाहर निकल आई। उसे जरा भी शोक, जरा भी दुख न था। बस केवल एक इच्छा थी कि यहाँ से भाग जाऊँ। कोई ऐसा आदमी न था जिस पर वो भरोसा कर सके, जो इस संकट में काम आ सके। बस वही मुन्नू मेहतर। अब उसी के मिलने पर उसकी सारी आशाएँ अवलंबित थी। उसी से मिलकर वो निश्चय करेगी कि कहाँ जाए, कैसे रहे। मैके जाने का अब उसका इरादा न था। उसे भय होता था कि मैके में श्याम किशोर से वो अपनी जान न बचा सकेगी। उसे यहाँ न पाकर वो अवश्य उसके मैके जाएँगे और उसे ज़बरदस्ती खींच लाएँगे। वो सारी यातनाएँ, सारे अपमान सहने को तैयार थी। केवल श्याम किशोर की सूरत नहीं देखना चाहती थी। प्रेम अपमानित होकर द्वेष में बदल जाता है। थोड़ी ही दूर पर चौराहा था। कई तांगे वाले खड़े थे। देवी ने एक इक्का लिया और उससे स्टेशन चलने को कहा। देवी ने रात स्टेशन पर काटी। प्रातःकाल उसने एक तांगा किराए पर किया और पर्दे में बैठकर चौक पर जा पहुँची। अभी दुकानें ना खुली थी, लेकिन पूछने से राजा मियाँ का पता चल गया। उसकी दुकान पर एक लौंडा झाड़ू दे रहा था। देवी ने उसे बुलाकर कहा, जाकर राजा मियाँ से कह दे कि शारदा की अम्मा तुमसे मिलने आई है, अभी चलिए। दस मिनट में राजा और मुन्नू आ पहुँचे। देवी ने सजल नेत्र होकर कहा, तुम लोगों के पीछे मुझे घर छोड़ना पड़ा। कल रात को तुम्हारा मेरे घर जाना गजब हो गया। जो कुछ हुआ वो फिर कहूँगी। मुझे कहीं एक घर दिला दो। घर ऐसा हो कि बाबू साहब को मेरा पता ना मिले, नहीं तो वो मुझे जीते ना छोड़ेंगे। राजा ने मुन्नू की ओर देखा, मानो कह रहा था, देखो, चाल कैसी ठीक थी।
देवी से बोला, आप निशा खातिर रहें। ऐसा घर दिला दूँगा कि बाबू साहब के बाबा साहब को भी पता न चलेगा। आपको किसी बात की तकलीफ़ न होगी। हम आपके पसीने की जगह खून बहा देंगे। सच पूछो तो बहू जी, बाबू साहब आपके लायक थे ही नहीं। मुन्नू, कहाँ की बात भैया? आप रानी होने के लायक हैं। मैं मालकिन से कहता था कि बाबूजी को दाल मंडी की हवा लग गई है, पर आप मानती ही न थी। आज रात ही को मैंने गुलाब बजान के कोठे पर से उतरते देखा। नशे में चूर थे। देवी, झूठी बात, उनकी ये आदत नहीं है। गुस्सा उन्हें ज़रूर बहुत है और गुस्से में आकर उन्हें नेक बद कुछ नहीं सूझता, लेकिन निगाह के बुरे नहीं। मुन्नू, हुजूर मानती ही नहीं तो क्या करूँ? अच्छा कभी दिखा दूँगा, तब तो मानिएगा। राजा, अबे दिखाना पीछे, इस वक्त आपको मेरे घर पहुँचा दे, ऊपर ले जाना, तब तक मैं एक मकान देखने जाता हूँ। आपके लायक बहुत ही अच्छा है। देवी, तुम्हारे घर में बहुत सी औरतें होंगी? राजा, कोई नहीं है बहू जी, सिर्फ़ एक बुढ़िया मामी है। वो आपके लिए एक कहारिन बुला देगी। आपको किसी बात की तकलीफ़ न होगी। मैं मकान देखने जा रहा हूँ। देवी, जरा बाबू साहब की तरफ़ भी होते आना। देखना घर आए कि नहीं। राजा, बाबू साहब से तो मुझे चिढ़ हो गई है। शायद नज़र में आ जाए तो मेरी उनसे लड़ाई हो जाए। जो मर्द आप जैसी हुस्न की देवी की कदर नहीं कर सकता, वो आदमी नहीं। मुन्नू, बहुत ठीक कहते हो भैया, ऐसे शरीफजादी को, ऐसी शरीफजादी को न जाने किस मुँह से डांटते हैं। मुझे इतने दिन हुजूर की गुलामी करते हो गए, कभी एक बात भी ना कही। राजा मकान देखने गया और तांगा राजा के घर की तरफ़ चला। देवी के मन में इस समय एक शंका का आभास था। कहीं ये दोनों सचमुच शोहदे तो नहीं, लेकिन कैसे मालूम हो? ये सत्य है कि देवी ने जीवन पर्यंत के लिए स्वामी का परित्याग किया था, पर इतनी ही देर में उसको कुछ पश्चाताप होने लगा था। अकेली घर में कैसे रहेगी? बैठी बैठी क्या करेगी? ये कुछ उसकी समझ में ना आता था। उसके दिल ने कहा, क्यों ना घर लौट चलो, ईश्वर करे वो अभी घर ना आए हो। मुन्नू से बोली, तुम जरा दौड़कर देखो तो बाबूजी घर आए कि नहीं?
मुन्नू, आप चलकर आराम से बैठे, मैं देख आता हूँ। देवी, मैं अंदर न जाऊँगी। मुन्नू, खुदा की कसम खा के कहता हूँ, घर बिल्कुल खाली है। आप हम लोगों पर शक करती हैं? हम वो लोग हैं कि आपका हुक्म पाए तो आग में भी कूद पड़े। देवी इक्के से उतरकर अंदर चली गई। चिड़िया इस बार पकड़े जाने पर भी फड़फड़ाई, किंतु पैरों में लासा लगे होने के कारण उड़ न सकी और शिकारी ने उसे अपनी झोली में रख लिया। वो अभागिन क्या फिर कभी आकाश में उड़ेगी? क्या फिर उसे डालियों पर चहकना नसीब होगा? श्याम किशोर सवेरे घर लौटे तो उनका चित्त शांत हो गया था। उन्हें शंका हो रही थी कि कदाचित देवी घर में न होगी। द्वार के दोनों पट खुले, देखे तो कलेजा सन से हो गया। इतने सवेरे किवाड़ों का खुला रहना अमंगल सूचक था। एक क्षण द्वार पर खड़े होकर अंदर ही की आहट ली। कोई आवाज़ न सुनाई दी। आँगन में गए, वहाँ भी सन्नाटा। ऊपर चारों तरफ़ सूना। घर काटने को दौड़ रहा था। श्याम किशोर ने अब जरा सतर्क होकर देखना शुरू किया। संदूक में रुपए नदारत, गहने का संदूक भी खाली। अब क्या भ्रम हो सकता है? कोई गंगा स्नान के लिए जाता है तो घर के रुपए नहीं उठा ले जाता। वो चली गई। अब इससे लेश मात्र भी संदेह नहीं था। ये भी मालूम था कि वो कहाँ गई है। शायद उसी वक्त लपक कर जाने से वो वापस भी लाई जा सकती थी। लेकिन दुनिया क्या कहेगी? श्याम किशोर ने अब चारपाई पर बैठकर ठंडे दिल से इस घटना की विवेचना करनी शुरू की। इसमें तो संदेह न था कि राजा और उसका पिट्ठू मुन्नू ने ही बहकाया था। आखिर बाबूजी का कर्तव्य क्या था? उन्होंने वो पुराना मकान छोड़ दिया। देवी को बार बार समझाया। इसके उपरांत वो क्या कर सकते? क्या मारना अनुचित था? अगर एक क्षण के लिए अनुचित ही मान लिया जाए तो क्या देवी को इस तरह घर से निकल जाना चाहिए था? कोई दूसरी स्त्री जिसके हृदय में पहले ही से विष न भर दिया गया हो, केवल मार खाकर घर से न निकल जाती। अवश्य ही देवी का हृदय कलुषित हो गया। बाबू साहब ने फिर सोचा, अभी जरा देर में मेहरी आएगी। वो देवी को घर में न देखकर पूछेगी तो क्या जवाब दूँगा? दम के दम में सारे मोहल्ले में खबर फैल जाएगी। हाय भगवान, क्या करो? श्याम किशोर के मन में इस वक्त जरा भी पश्चाताप, जरा भी दया न थी। अगर देवी किसी तरह उन्हें मिल सकती तो वो उसकी हत्या कर डालने में जरा भी पसोपेश न करते। उसका घर से निकल जाना, चाहे आवेश के सिवा, उसका कोई कारण न था। उनकी निगाह में अक्षम्य था। क्रोध बहुधा विरक्ति का रूप धारण कर लिया करता है।
श्याम किशोर को संसार से घृणा हो गई। जब अपनी पत्नी ही दगा कर जाए तो किसी से क्या आशा की जाए? जिस स्त्री के लिए हम जीते भी हैं और मरते भी, जिसको सुखी रखने के लिए हम अपने प्राणों का बलिदान कर देते हैं, जब वो अपनी न हुई तो फिर दूसरा कौन अपना हो सकता है? इस स्त्री को प्रसन्न रखने के लिए उन्होंने क्या नहीं किया? घर वालों से लड़ाई की, भाइयों से नाता तोड़ा, यहाँ तक कि वो अब उनकी सूरत भी नहीं देखना चाहते। उसकी कोई ऐसी इच्छा न थी जो उन्होंने पूरी न की। उसका जरा सा सिर भर दुखता तो उनके हाथों के तोते उड़ जाते। रात की रात उनकी सेवा सुक्षरा में बैठे रहते। वो स्त्री आज उनसे दगा कर गई। केवल एक गुंडे के बहकावे में आकर उनके मुँह में एक कालिख लगा गई। गुंडे पर इल्ज़ाम लगाकर तो एक प्रकार से मन को समझाना है। जिसके दिल में खोट ना हो, उसे कोई क्या बहका सकता है? जब इस स्त्री ने धोखा दिया तो फिर समझना चाहिए कि संसार में प्रेम और विश्वास का अस्तित्व ही नहीं। ये केवल भावुक प्राणियों की कल्पना मात्र है। ऐसे संसार में रहकर दुख और दुराशा के सिवा और क्या मिलता है? दुष्टा, ले आज से तू स्वतंत्र है। अब कोई तेरा हाथ पकड़ने वाला नहीं रहा। जिसे तू प्रियतम कहते हुए नहीं थकती थी, उसके साथ तूने ये कुटिल व्यवहार किया। चाहूँ तो तुझे अदालत में घसीट कर इस पाप का दंड दे सकता हूँ, मगर क्या फ़ायदा? इसका फल तुझे ईश्वर देगा। श्याम किशोर चुपचाप नीचे उतरे। न किसी से कुछ कहा, न सुना। द्वार खोले छोड़ दिए और गंगा तट की ओर चले। कहानी चवालीस, लांछन समाप्त।